तार तो HP SSC हमिरपूर के दोरा एक notification डाली गई है, वो notification अभी तक आपने देख ली होगी, उसमें कुछ पहले तो exam का schedule दिया गया है, कि कौन सा exam कब conduct करवाया गएगा, जाएगा, तो सबसे ज़्यादा बच्छों ने जो exam भरा हुआ, वो होगा junior office edition at 939 का, तो देख लीजिए जो 24 अप्रेल को ही करवाया जाएगा, बाद 2022 में, और बाकी सारे exam से यहाँ पर दिये गए हैं, और आप देख लीजिएगा, कौन साब ने भारा है, उसी साब से, अभी हम बात करते हैं कि, इंसलेवर्स में जो amendment की गई है, changes की गई है, वो क्या changes की गई है, देखो वैसी त आएंगे और उसके बाद next जो 80 question होंगे, वो जो है, वो किशी इस के आएंगे, वो आएंगे आपके GK की, GK जो है, कितने sections में divide की गई है, सबसे पहले number पर इन्होंने रखा है HPGK, और दूसे number पर रखा है, इन्होंने current affair, तीसे number पर रखा है everyday science, चौते number पर रखा है logical reasoning, और पांच में number पर social science है, छटे number पर जो है, वो English है, और साथ में number पर क्या है, हिंदी है, ठीक है, तो पहले क्या होता था, पहले जो है, वो आपने देखा होगा किस section से ज़्यादा पूछे जा रहे है, question किस section से कम पूछे जा रहे है, तो पहली बात आप यह मान के चलिए, पहले 10 question पूछ जाते थे, तो अब 15 question पूछ लेंगे, अगर पहले 5 question पूछ जाते थे, तो अब 10 question पूछ लेंगे, थोड़े थोड़े question जो है, वो हर एक section में बढ़ाये जाएंगे, क्यूंकि देखो ऐसा तो नहीं होगा कि किसी एक ही action को यह priority देंगे, और बात करें everyday science की देखो एकर पहले 4 question पूछ आते थया हो सकता है, आभ 7 question पूछ दे जाएं, हो सकता है 10 question पूछ दे जाएं, उसी दर आ logical reasoning की भी बात है, उसमें भी ऐसा ही होगा, कि पहले अगर 3 question पूछ जाते थे, तो अभी हो सकता है 6 question पूछ जाए, हिंदी के अगर पहले मान लीजे 2 question पूछ जाती थे और English के भी दो गशीन पूछ ले जाती थे तो हो सकता है भी दोनों के जो ह Christian के यह आधा पराजन पहुष ले जाए Hindi को ज्री देंते जाए English को ज्ञाधर देंते जाए हो सकता है reasoning को हुझा थुड़ी सी जाधर प्रीयाटे देंते जाए आप आपको क्या करना है आपने जो हूँ जो चीजें पड़ रखी है बस उन चीजों को जो है व अच्छे से ही डिवाइस करना है और फोकस है हर एक्सेक्षन के उपर आप करना होगा। ठीक है पहले क्योंकि बच्चे ऐसे करते थे कि हिंदी को भी छोड़ देते थे ज्यादा पढ़ने से और इंग्लिस और रिजनिंग इन तीनों को लिए था उधोरा लाइट लिए अब इन तीनों के बेसिक आप क्लियर कर लिजे क्योंकि बेसिक की कोईशन पूछे जाता है य यह पढ़ने के अब जरूरत नहीं है आपको तो एच्पी जी के वैसी की वैसी ही आपको पढ़नी है जैसे आप पहले पढ़ रहे थे ज्यादा ऐसा नहीं कुछ मूटे किताब रित के आपको ज्यादा स्लेबस कवर हो जाएगा किताब वही रखिए क्योंकि एक्जाम फोकस करेंगे इन सेक्शन से उपर भी आपको फोकस करना पड़ेगा यह तीन सेक्शन में मुख्य रूप से बता रहा हूं हिस्ट्री जियोग्राफिय और एकॉनमी को पेपर से कोई दस-पंदा दिन पहले रिवाइज ही कीजिए थोड़ा लाइट ली लीजिएगा इसको क्योंकि ऐसा तो नहीं होगा कि आप हर एक सेक्शन के उपर ज्यादा फोकस कर पाएंगे अस्टी से 80 कोईशन है ना यहां पर तो 80 कोईशन मैंसे आपको कम से कम भी 70 के करीब जो है वो कोईशन ठीक करने पड़ेंगे अगर बहुत असान है तो 70 से 70 प्लस ठीक करने पड़े तो इसमें भी पहले basic बड़िए गा 120 क्या कर गे पहले बिल्कुल basic पड़िएगा computer का basic के बाद वो topics वाइस बाकी चीजों को revise करना स्टार बच्चे क्या करते हैं sortint topic को उठाते हैं और उन topics के ऊपर focus करने लगते हैं पहले तो basic किताब बठीए कोई भी basic उठाब उठाइए पहले उसको cover कीजे और basic question हरी के exam में पूछे जाते हैं उन basic questions को फ़ेले गविजिए उसके बार tough कि और जाइए तो ये जो हो गया junior office assistant का आप किस तरह से cover करेंगे यहां से आपको definitely help मिलने वाली है अगर 200 questions है तो आप देख लीजेगा आपकी जब 170 questions होते थे तो बच्चों के कितने 150, 160 questions भी ठीक हूँ है 150 और 160 के भीज़ में भी 200 का है तो आप मान लीजे कि 180 plus 180 plus जो है आपको target रखना पड़ेगा अगर आपको exam qualify करना है कम post home पर तो 180 plus आपको रखना पड़ेगा यह 170 plus ही मान लीजेए अगर आप चली 170 plus मान लेते हैं कि 170 plus आप exam बहुत टफ आ गया तो 170 plus तो इस तरह से target रखना पड़ेगा क्यूंकि अब देखो competition बहुत जादा है और बच्चे त्यारी जो हैं जो रोसोरो से कर रहे हैं और हर एक बच्चा अब त्यारी में लग गया है अगर बात करें बाकी sections की बाकी papers जो कौन कौन से तो staff nurse का देख लिजे वही है 120 और 80 की ratio रखी गई है जीके की स्टैटेजी इसमें भी वही रहेगी और बाकी आप देख लिजेगा ये stando के papers है 128 और 131 तो इसमें वही दिया गया है stando के लिए एक तो आपका skill होगा जो paper qualify करने के बाद होता है और 200 questions जो है इसमें basically आपका जीके का ही आएगा और word processing भी जो है वो इसमें add की गई है word processing इसमें add की गई है वो भी आपको पढ़नी पढ़ेगी थोड़ी चीज़ी तो computer का थोड़ा सा word के बारे में पढ़नी जीगा यहांसे और अगर बात करें आने वाले TGT के exams हो गए आपके आने वाले आपके TGT के लावा TGT non-medical TGT medical हो गया खास तोर पर उनके लिए आपको क्या करना पड़ेगा इनके लिए भी 120 प्लास सीगी रेसो ही अब रहने वाली है ठीक है documentation एक हिसाब से आप समझे कि अब खतम हो गई है जो documentation में ज्यादा number लगते थे ना जन लोगों को तो उनको थोड़ा सा नुक्सान यहां से हो सकते है और जन लोगों को विचारों को एक दो number लगते थे ना उनको फाइदा है यहां से काफी फाइदा है पहले 15 number मैंसे अगर उनको जो था 4 number लगते थे दो number लगते थे तीन number लगते थे तो अब जो है वो 20 number में से 15 number में से जो है वो 10 number भी ले सकते हैं 11 number भी ले सकते हैं 12, 13, 14, 15 अपने capability के अनुसार जो है वो कितने भी number चाहिए ले सकते हैं तो अभी जो है इन चीजों के उपर आपको तोडह सोडा करना पड़ेगा खासकर जी के बहुत important है हिमाचल के एक्जाम के लिए तो जी के ओपर जरूर फोकस किजिएगा बाखी यह सब जो है पीडियाफ्स गएरा यह टेलीग्राम पर आपको पर वाइट करवा दीगे यह हैं टेलीग्राम पर अगर आपने अभी तक हमें जोई नही रती है तो वहां पर देख लिए खेद कि बाकी जेविटी की आई थी नोटिफिकेशन जिन लोगों का जेविटी में अभी है उनका पर दिया गया है उनको यह लोग वह Hisra कर वाने हैं तो वह लो जेवीटी के रिगार्ट इजिए ऊंगो जो पर लाइए तो ये थिए important information so that's all for today thank you thank you very much